नमस्कार, मिशन हेल्थ के सजीव फोन इन कार्यक्रम में स्वागत करते हैं हम आप सबका। कार्यक्रम का हमारा आज का विषय है कालाजार से बचाव और उपचार। और इस विषय पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के महाप्रबंधक राष्ट्रीय कार्यक्रम डॉक्टर अश्विनी कुमार जी। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका कार्यक्रम में। दर्शकों, कालाजार एक खतरनाक बीमारी है और इसके लक्षण जो है आमतौर पर जैसे बुखार होते हैं उसी तरह से दिखाई पड़ते हैं, इसलिए इसकी पहचान होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर पहचान नहीं हुई तो ये जानलेवा साबित हो सकता है। तो इस संबंध में अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। फ़ोन करने के लिए नोट कर लीजिए आप हमारा फ़ोन नंबर। हमारा फ़ोन नंबर है zero five two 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 zero five seven five six, zero five two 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 eight eight six nine eight, zero five two two four zero one five nine eight eight. और आपसे अनुरोध करेंगे कि जब भी आप हमें फ़ोन करें अपने टीवी सेट का वॉल्यूम कम रखें ताकि आपकी आवाज़ हम तक अच्छे से आ सके। और डॉक्टर साहब, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे साथ हमारे आमंत्रित दर्शक भी हैं, तो इनके प्रश्नों को भी हम कार्यक्रम में शामिल करेंगे। आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत करते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि कालाजार है क्या और ये फैलता किस तरह से है?
जी, बताना चाहता हूँ। कालाजार एक संक्रामक रोग है जो एक स्वस्थ व्यक्ति में लिस्मेनिया नामक परजीवी के संक्रमण की वजह से होता है। यह संक्रमण जो है एक प्रकार की मक्खी, बालू मक्खी, जब वह बालू मक्खी किसी इस लिस्मेनिया से संक्रमित रोगी को काटती है और उसके बाद किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है तो उससे ये रोग फैलता है।
जी डॉक्टर साहब, क्योंकि दर्शक हमारे साथ हैं तो आकाश जी हमारे बीच हैं, आप कुछ पूछना चाहेंगे?
डॉक्टर साहब, कालाजार फैलाने वाली मक्खी की पहचान कैसे करें?
जी, कालाजार को फैलाने वाली जो मक्खी है उसे हम बालू मक्खी कहते हैं। और इसकी पहचान के लिए तो मैं बता दूं आपको कि ये जनरली जो हमारे कच्चे मकान या मकान जो भी बने हुए हैं उसकी दरारों में ये रहती है। ये डेढ़ से ढाई एम एम के साइज़ की लगभग मक्खी है, हल्के भूरे रंग की, और इसके पैर जो है इसके शरीर से बड़े होते हैं और इसके पंख ऊपर को उठे हुए होते हैं। और ये दिन के वक्त जनरली इन्हीं मकानों की दरारों में आराम करती रहती है और ऐसे मकानों की दरारों में रहती है जहाँ पे रोशनी कम आती है, साफ़ सफाई कम है और पेड़ों की दरारों में भी, छिद्रों में भी ये रहती है मक्खी और रात के वक्त ज़्यादातर काटती है और मादा मक्खी काटती है।
जी। अच्छा, मतलब जो कच्चे मकान हैं उनकी दरार दरारों में रहती है, पेड़ों की दरारों में के बीच रहती है।
जी बिल्कुल। जी।
सूर्यांश जी, आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ कि बालू मक्खी घरों में कहाँ पाई जाती हैं?
हाँ, मैंने अभी बताया, मैं ऐसे घरों में ये पाई जाती है जिसमें रोशनी कम आ रही हो, साफ़ सफाई कम हो। मकानों की दरारों में दरारों में ये दिन के वक्त आराम करती रहती है और पेड़ों में, पेड़ों के छिद्रों में भी ये आराम करती है।
डॉक्टर साहब, हर बीमारी के कुछ लक्षण होते हैं, तो इस बीमारी के क्या लक्षण हैं और इसकी जांच कैसे की जाती है?
कालाजार की बीमारी में बिना किसी कारण के रुक रुक कर बुखार आना, बहुत तेज़ बुखार आना और अकारण ही वजन का कम होना, रक्त की अल्पता, एनीमिया जिसे हम कहते हैं, साथ ही साथ पेट का फूल जाना, क्योंकि यह लीवर और स्प्लीन को असर करती है, वो बढ़ जाते हैं। ये इसके सामान्यतः लक्षण हैं और इसकी जांच हम किसी भी सरकारी अस्पताल में कराते हैं, खास करके जहां पर ये बीमारी ज़्यादा है, हमारे पूर्वांचल के 12-13 जनपद हैं, उनके जिला चिकित्सालयों में और उनके सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में भी इसकी जांच कराई जा सकती है और इसकी जांच rapid diagnostic kit R K thirty nine नामक किट से की जाती है और ये 10 मिनट में पता भी चल जाता है इसका रिजल्ट।
जी। डॉक्टर साहब, एक कॉलर हमें फ़ोन कर रहे हैं काफ़ी दूर से, नोएडा से। Hello
Good evening ma'am ma'am मेरा नाम सौरभ पाठक है।
जी, गुड इवनिंग।
मैम मेरा पहला प्रश्न है, किन लोगों में काला आजार इन्फेक्शन होने की संभावना ज्यादा होती है?
जी सौरभ जी।
मेरा दूसरा प्रश्न है, यदि किसी व्यक्ति को काला आजार हुआ और वह व्यक्ति उपचार के उपरांत ठीक हो गया तो क्या उसे भविष्य में दोबारा काला आजार इन्फेक्शन होने की संभावना हो सकती है?
हम्म।
Thank you ma'am.
जी।
हाँ, बताना चाहूँगा नोएडा से आपका पहला प्रश्न, कालाजार किन व्यक्तियों को हो सकता है?
कि किन
कालाजार एंडेमिक जोन, एंडेमिक जोन यदि मैं कहूँ तो वह इलाका, वह हिस्सा जहाँ पर ये कालाजार की बीमारी ज़्यादा पाई जाती है। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के 12 जिले गाजीपुर, मऊ, वाराणसी, भदोही, जौनपुर, इन जनपदों में, पूर्वांचल के जनपदों में ये ज़्यादा है। यदि इन जनपदों में ऐसे लोग जो गरीब तबके के ही होंगे, कच्चे मकानों वाले, ऐसे घरों में रहते हैं जहां रोशनी भी कम आ रही है, साफ सफाई की व्यवस्था कम है और कुपोषित बच्चे व्यक्ति हैं, ऐसे लोगों में ये संभावना ज़्यादा रहती है। फैक्ट्रियों में काम कर रहे हैं और अपनी सुरक्षा के उपाय भी कम किए हुए हैं, फर्श पे लेट रहे हैं, ऐसे लोगों में यह बीमारी फैलने की संभावना ज़्यादा रहती है। बच्चों में बड़ों की अपेक्षा थोड़ी ज़्यादा है। वैसे तो ये किसी भी उम्र के लोगों को ये अफेक्ट कर सकती है।
जी।
नोएडा से आपका दूसरा प्रश्न यह था कि यदि किसी को यह हो जाए और उपचार करके पूरी तरह से ठीक हो जाए, तो संभावना तो फिर से है, क्योंकि इससे आपको रोग से लड़ने की प्रतिरोधक क्षमता नहीं मिल रही है, दोबारा भी हो सकती है।
हो गया है दोबारा। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
हाँ, एक बात और भी ये मैं कहना चाहूँगा कि यदि किसी ने अधूरा इलाज कराया है तो इसके कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं, जिसे हम पोस्ट कालाजार डर्मल लिस्मेनियासिस कहते हैं, और जिसकी वजह से इसका नाम कालाजार है। उस पोस्ट कालाजार डर्मल लिस्मेनियासिस में संक्रमित व्यक्ति का पूरा शरीर, पूरी त्वचा काली पड़ जाती है।
अच्छा, तो इसी वजह से इसको कालाजार रखा गया है।
इसका नाम भी कालाजार इसलिए पड़ा है। जी
इमरान जी हमारे बीच हैं, आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब क्या कोई भी बुखार कालाजार हो सकता है और 10-15 दिन बार बार आने पर क्या इसकी जाँच करानी चाहिए?
जी बिल्कुल, खास करके यदि मैंने जैसे अभी बताया एंडेमिक जोन, जो ऐसे इलाकों में जो व्यक्ति रह रहे हैं जहाँ पे यह बीमारी ज़्यादा पाई जा रही है, वहाँ यदि किसी को रुक रुक कर 10-15 दिन तक बुखार आ रहा है तो उसकी जांच अवश्य करा लेनी चाहिए।
जी।
मतलब ऐसे इलाके जहाँ पे ये बीमारी ज़्यादा फैलती है वहाँ के लोगों को सतर्क रहना चाहिए कि बुखार हो सकता है कि कालाजार का ही भी हो।
वहाँ अगर 10-15 दिन बिल्कुल सतर्क रहना चाहिए। जी बिल्कुल।
राज बहादुर दुबे जी हैं, आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब जरा एक बार फिर से बता दीजिए कि कालाजार की जांच कहाँ कहाँ होती है और समय कितना लगता है इसमें?
कालाजार की जांच हमारे आ, सरकारी चिकित्सालयों में, खासकर विशेषकर जो हमारे ये जिन जगहों पर यह बीमारी, जिन ज़िलों में यह बीमारी ज़्यादा फैली हुई है, पूर्वांचल के हमारे 10-12 ज़िले हैं, उन जगहों पर मुफ्त में जिला चिकित्सालयों में और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों जो हमारे ब्लॉक के स्तर पे चिकित्सालय हैं उनमें होती है। इसकी जांच में हम एक डायग्नोस्टिक किट का इस्तेमाल करते हैं जो खून से जांच करके आर के थर्टी नाइन उस किट का नाम है। ये जांच भी मुफ्त होती है और 10 मिनट के अंदर इससे रिजल्ट पता लग सकता है।
तो सब ये जानना चाहेंगे कि एक तो क्षेत्र विशेष के लोगों को हो सकती है, तो क्या कुछ व्यक्तियों में भी कुछ इस तरह की कमियां होती हैं जिनको ये संक्रमण जल्दी पकड़ सकता है, बुखार जल्दी आ सकता है?
जी। मैंने बताया जो कमियां व्यक्ति विशेष में कुपोषण हो सकता है, गरीबी है, बाकी ऐसी जगहों पर जो रह रहे हैं जहां साफ सफाई ठीक नहीं है, कच्चे मकानों में रह रहे हैं, रात के वक्त फर्श पर सो रहे हैं तो और कोई मच्छरदानी या इस तरह की चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, तो उनमें ज़्यादा संभावना है।
हम्म। हम्म। मच्छर की अपेक्षा मक्खी से ये बीमारी फैलती है।
ये मक्खी से फैलती है, पर इसका साइज जो मैंने बताया ना डेढ़ से ढाई एम एम, अगर हम उस तरह की नेट का भी प्रयोग करते हैं तो उससे बचा जा सकता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। बचा जा सकता है।
मैंने बताया भी था शायद कि रात के वक्त ये ज़्यादा काटती है, रात में सो रहा होता है इंसान तो इसलिए उस
जी। हम्म। हम्म। तो सिर्फ मच्छर से ही नहीं बल्कि मक्खी से भी सावधान रहने की बेहद ज़रूरत है।
बिल्कुल।
श्वेता जी, आप कुछ पूछेंगी?
सर मेरा ये क्वेश्चन है कि प्रश्न है कि अपने प्रदेश में कालाजार कहाँ होता है?
अपने प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल के 12 जनपदों में से केसेस रिपोर्ट हुए हैं। गाजीपुर है, वाराणसी है, भदोही है, जौनपुर है और गोरखपुर भी है, सुल्तानपुर है। ये पूर्वांचल यदि मैं एक शब्द में कहना चाहूँ तो।
जी, पूर्वांचल के क्षेत्र में ये बीमारी ज़्यादा फैल रही है।
ज़्यादा जी।
चैतन्य जी, आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब, क्या कालाजार किसी खास मौसम, उम्र या वातावरण में होता है?
आ, वैसे ये किसी भी उम्र के व्यक्ति को संक्रमित कर सकती है, परंतु ज़्यादातर देखा गया है कि बच्चों की, बच्चों में, बड़ों की अपेक्षा बच्चों में यह ज़्यादा जल्दी फैलती है या ज़्यादा उनको अफेक्ट करती है। दूसरा, मौसम में बरसात के दौरान और बरसात के बाद ज़्यादा ये फैलती है।
जी,
और वातावरण तो मैंने पहले भी बता दिया कि ऐसे माहौल में जहाँ हैं, जहाँ घरों में रोशनी भी नहीं आ रही है, साफ़ सफाई अच्छी नहीं है, दरारों में मक्खियाँ पल रही हैं, ऐसे जगह।
तो साफ सफाई बेहद ज़रूरी है किसी भी बीमारी से बचने के लिए। डॉक्टर साहब, जैसे कह रहे हैं कि इसका उपचार किया जाता है, तो ये उपचार कितने लंबे समय तक चलता है और कितनी बार दवाई लेनी चाहिए इसके लिए?
आ, मैं बताना चाहूँगा समस्त दर्शकों को कि इसका उपचार बिल्कुल मुफ्त है सरकार की तरफ से, और इसके इलाज की बीमारी के पता लगने के बाद इसका इलाज में एक इंजेक्शन लगता है जो एक बार लगता है, और उसके अलावा कालाजार अगर किसी को है तो उसमें 28 दिनों तक एक दवा खानी पड़ती है जो रोज़ एक खानी पड़ती है, वो दवा भी मुफ्त मिलती है और 28 दिनों में ये ठीक हो सकता है।
तो एक बार अगर इसकी दवा तरी, सही तरीके से ले ली गई तो पूरी तरह से व्यक्ति ठीक हो सकता है।
जी बिल्कुल ठीक हो सकता है। इसमें मिल्टेफॉर्मिन नाम की जो दवा ढाई मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट, मरीज के बॉडी वेट के हिसाब से इसका डोज है, वो रोज़ एक खानी है खाना खाने के बाद, और 28 दिन तक खाने से ये पूरी तरह से ठीक हो सकता है। ध्यान इसमें रखने की बात ये होती है कि ये गर्भवती महिलाओं को हम ये दवा नहीं खिलाते हैं।
जी जी। तो मिशन हेल्थ में वक्त हो गया है एक ब्रेक का, मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका कार्यक्रम मिशन हेल्थ में। और जो दर्शक अभी-अभी हमसे जुड़े हैं उन्हें हम आज का विषय भी बता दें। हमारा आज का विषय है कालाजार से बचाव और उपचार, और इस विषय पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के महाप्रबंधक राष्ट्रीय कार्यक्रम डॉक्टर अश्विनी जी। नेहा जी हमारे बीच हैं। नेहा जी, आप कुछ पूछेंगी?
डॉक्टर साहब कालाजार का सही समय पर सही इलाज न करने से क्या हो सकता है?
बहुत अच्छा प्रश्न नेहा जी ने पूछा है।
आ, कालाजार जैसी खतरनाक संक्रामक बीमारी का यदि हमने इलाज सही समय पर नहीं कराया तो मरीज की मौत भी हो सकती है।
मतलब इतनी खतरनाक बीमारी है ये कि जानलेवा साबित हो सकती है।
जी।
सौरभ जी, आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब नमस्कार। मेरा प्रश्न यह है कि कालाजार में त्वचा पर काले भूरे धब्बे पड़ जाते हैं, ये क्यों होता है और इसकी पहचान क्या होती है?
जी नमस्कार। बड़ा अच्छा प्रश्न है और मैंने जिक्र भी किया था कि इसको कालाजार क्यों कहते हैं। मैं बताना चाहता हूँ कि यदि किसी व्यक्ति को कालाजार के परजीवी का संक्रमण हुआ है और उसके बाद उसने उपचार उसका पूरा नहीं लिया, तो इसको कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं, मतलब बीमारी ठीक से ठीक नहीं, पूरी तरह इलाज नहीं किया गया है तो इसमें शरीर पूरा हिस्सा, त्वचा, पूरी त्वचा, चेहरा, पेट, सब कुछ काला पड़ जाता है। और इसको हम कहते हैं post kala-azar dermal leishmaniasis, medical term है। कालाजार के उपरांत त्वचा में लिस्मेनियासिस हो जाती है, इससे ये पूरा शरीर काला पड़ जाता है।
डॉक्टर साहब, कोई भी बीमारी होती है तो उसके शरीर के दूसरे अंगों पर भी प्रभाव पड़ता है, तो कालाजार की जो बीमारी है ये शरीर के किस किस अंग को प्रभावित कर सकती है? और
कालाजार की बीमारी हमारे लीवर को, स्प्लीन जिसे तिल्ली हम कहते हैं, इनको बहुत बुरी तरह से प्रभावित करती है। और जैसा मैंने अभी बताया कि यदि ठीक से उपचार नहीं किया गया तो ये हमारी त्वचा को भी प्रभावित करती है।
जी, तो त्वचा के पे भी अगर धब्बे पड़ रहे हैं, कोई किसी तरह का बदलाव दिख रहा है तो तुरंत सतर्क हो जाना ज़रूरी है।
जी, और ये जो धब्बे पड़ रहे हैं ये कुष्ठ में भी हम कहते हैं कि इस तरह के धब्बे पड़ते हैं त्वचा पर, परंतु दोनों में बहुत अंतर है। कुष्ठ के धब्बों में सुन्नपन रहता है, इसमें ऐसा कोई सुन्नपन नहीं रहता और ये पूरे शरीर को इफेक्ट करता है।
जी दीक्षा जी, आप कुछ पूछेंगी?
जी डॉक्टर साहब कालाजार से प्रभावित व्यक्ति का पेट फूल जाता है तो ऐसा क्यों होता है?
जी बिल्कुल, कालाजार से प्रभावित व्यक्ति को मैंने अभी बताया आपको कि आ, ये हमारे शरीर में लीवर को और स्प्लीन, स्प्लीन यानी कि तिल्ली, इसको अफेक्ट करता है। इसमें जो कालाजार के जो परजीवी हैं, इसमें एक लिस्मेनिया डोनोवनाई जो ये हमारे शरीर में रहता है, ये तिल्ली में जा कर के फंस जाते हैं और उसके साइज को उसी के हिसाब से ये बढ़ने लगती है, बहुत बड़ी भी हो जाती है कभी-कभी तिल्ली और लीवर। तो ये इन दोनों के बढ़ने की वजह से, और आप जानते हैं कि ये पेट में है हमारे, इनके बढ़ने की वजह से हमारा ये पेट फूलता
जी हर्षिता जी, आप कुछ पूछेंगी?
डॉक्टर साहब, क्या अकारण बालों का झड़ना भी कालाजार का एक लक्षण है?
है। ऐसा कहीं सिद्ध तौर पर नहीं लिखा हुआ है और मेरी, मैं भी मानता हूँ कि काला बालों का झड़ने से कालाजार का कोई संबंध नहीं है।
मतलब शारीरिक लक्षणों में जो परिवर्तन है, त्वचा में अगर चेंज आता है, कुछ होता है, तो ये एक सिम्टम है आपका कि कालाजार हो सकता है।
जी बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, इसको रोकने के लिए क्योंकि सरकार की तरफ से बहुत सारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, तो हम चाहेंगे कि हमारे दर्शकों को आप इस बारे में बताएं।
मैं इस कार्यक्रम के माध्यम से समस्त दर्शकों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि सरकार की तरफ से इसमें बहुत अच्छी और बड़ी प्रभावशाली योजनाएँ चलाई जा रही हैं। जैसा पहले बताया कि ये कच्चे मकानों की दरारों में रहती हैं, सरकार की तरफ से ऐसे इलाकों में कच्चे मकानों की दीवारों को प्लास्टर करवाने जैसी योजना से लेकर के गरीबों को पक्के मकान दिलवाने की योजना, साथ ही साथ एक सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड दवा आती है, इसका स्प्रे कराने की योजना सरकार के द्वारा चलाई जा रही है प्रभावित जिलों में, और इससे इस बीमारी पर हम रोक लगा सकते हैं। इसके अलावा सरकार की तरफ से प्रभावित मरीजों को धनराशि भी दी जाती है।
जी।
कालाजार के पीड़ित मरीज को पाँच सौ रुपये की धनराशि दी जाती है एवं अगर कोई पोस्ट कालाजार जो डर्मल लिशमैनियासिस जिसमें त्वचा अफेक्ट हो जाती है, ऐसे मरीजों को सरकार की तरफ से चार हज़ार रुपये की धनराशि भी दी जाती है।
मतलब सरकार की तरफ से इलाज के लिए पूरी तरह से सुविधा उपलब्ध है और जो दवाएँ दी जा रही हैं वो भी मुफ्त में दी जा रही हैं अलग से।
इस बीमारी का बचाव, इस बीमारी का निदान और इस बीमारी का इलाज पूरी तरह से मुफ्त है।
हम्म। मुफ्त है। रिया जी हमारे बीच हैं। रिया जी आप कुछ पूछेंगी?
डॉक्टर साहब क्या कालाजार फैलाने वाली बालू मक्खी को मारने के लिए कोई कीटनाशी दवा का प्रयोग भी किया जाता है?
कालाजार को फैलाने वाली जो बालू मक्खी है, इसको मारने के लिए ही इंडोर रेसिडुअल स्प्रे, हमने जो कहा सर, सरकार की तरफ से ये छिड़काव किया जाता है। जो प्रभावित जगह हैं, जो जनपद हैं, जो प्रभावित हिस्सा है, वहाँ सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड नाम की कीटनाशक दवा का प्रयोग किया जाता है। ये सरकार की तरफ से है और ये मुफ्त है।
जी। तो मिशन हेल्थ में वक्त हो गया है और एक और ब्रेक का, मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। मिशन हेल्थ कार्यक्रम में आज हम बात कर रहे हैं कालाजार से बचाव और उपचार के बारे में। डॉक्टर साहब, नंद प्रयागराज से एक दर्शक हमें फ़ोन कर रही हैं। हेलो
हेलो।
जी, स्वागत है मिशन हेल्थ में। आप अपना नाम बताएं।
जी मैम, हमारा नाम ललिता है, प्रयागराज से बोल रहे हैं हम।
जी ललिता जी। जी,
हमारा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि कालाजार पखवाड़ा क्या है और कालाजार खोज कैंप क्या है, ये कैसे चलाया जाता है?
बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है आपने।
कालाजार पखवाड़ा और कालाजार खोज कैंप जो है सरकार की तरफ से चलाई गई एक ऐसी योजना है जिसमें हम प्रभावित इलाकों में घर-घर जा करके, टीम बनाकर घर-घर जा करके इसके बारे में प्रचार प्रसार, इससे बचाव के लिए प्रचार प्रसार करते हैं और कोई रोगी इस तरह का मिलता है तो उसकी जांच करते हैं और उसे इलाज, यदि वह संक्रमित पाया जाता है तो वह उसका हम इलाज भी मुफ्त कराते हैं। यह सारी एक्टिविटी हम अपने आ, सरकार की तरफ से राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत इसमें जो हमें धनराशि भी मिली हुई है उसके प्रयोग से हम ये करते हैं और ये सब कुछ कार्यक्रम हम मुफ्त करते हैं और इन प्रभावित जनपदों में कराते हैं। इसमें कालाजार की के जो प्रचार प्रसार करने के लिए जो हमारी आशा बहन जी वगैरह जाती हैं उन्हें हम मानदेय भी देते हैं। ये हमारे उन प्रभावित जनपदों में पखवाड़े के रूप में चौदह दिनों तक ये चलाया जाता है।
चौदह दिन तक एक पखवाड़ा चलाया जाता है और इसमें आशा जो कार्यकर्ती होती हैं इनकी भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है।
पखवाड़ा जी, घर घर जाकर
और सबसे बड़ी बात है कि इसके लिए दोनों को, जो मरीज़ है उसको भी इलाज के लिए भी पैसा दिया जाता है और कार्यकर्ती को भी दिया जाता है।
जी बिल्कुल।
मंजेश जी हमारे बीच हैं। मंजेश जी आप कुछ पूछेंगे?
डॉक्टर साहब मेरा एक प्रश्न ये है कि कालाजार से बचाव के लिए कोई टीका भी आता है?
आ, कालाजार जैसी बीमारी से बचाव के लिए कोई टीका नहीं है।
जी।
उपलब्ध नहीं है कोई भी टीका, आ, बस सावधानी ही है।
डॉक्टर साहब, क्योंकि हर बीमारी के लिए कोई ना कोई टीका रहता है, इसलिए ये प्रश्न बहुत ही लाजमी होता है कि कोई टीका आता है कि नहीं आता है। लेकिन नहीं आता है तो आपने कहा सावधानी की बात करी, तो किस तरह की सावधानियाँ बरतनी चाहिए?
कालाजार से सावधानी, जो प्रभावित इलाकों में जो लोग रह रहे हैं, अपने घरों में रोशनी आनी चाहिए, उनके घरों में घरों में दरारें ना हों, साफ सफाई की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, व्यक्तिगत सुरक्षा भी की जानी चाहिए। जैसे मैंने बताया कि रात को ये मक्खी काटती है, दिन में ये घरों की दरारों में, पेड़ों के छिद्रों में आराम करती है, रात को ये मक्खी काटती है। अगर संक्रमित है तो वो दूसरे लोगों को भी बीमारी फैलाएगी। तो सावधानी बरतने में रात को फर्श पे ना लेटें, ज़मीन पे ना लेटें, शरीर के सारे अंगों को ढके रखें, जैसे पूरी आस्तीन के और पैर पैरों में पैजामे वगैरह पहन करके, और मच्छरदानी से भी महीन जाल की, बिल्कुल महीन जान वाली मच्छरदानी, जाल वाली मच्छरदानी का भी प्रयोग किया जा सकता है। खाने पीने पर ध्यान रखें, कुपोषण नहीं होना चाहिए, और घरों में साफ़ सफाई हो, आसपास भी साफ़ सफाई हो। इससे, इस प्रकार की सावधानियों से हम ये बच सकते हैं। और यदि जागरूकता भी रहनी चाहिए लोगों में। यदि किसी व्यक्ति को, जैसा एक प्रश्न में भी दर्शक ने पूछा था हमारे, कि किसी व्यक्ति को यदि बुखार आ रहा हो रुक रुक कर 10-15 दिनों से, तो उसकी तत्काल त्वरित जाकर जांच करानी चाहिए। हमें किसी भी तरह के बुखार में, और जो भी मैंने लक्षण बताए, अगर इस तरह के किसी में पाए जाते हैं लक्षण, तो इसमें कतई कोई लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए और इसका तत्काल जाकर के जांच करानी चाहिए और इसका इलाज कराना चाहिए।
जी
इस तरह से हम इस कालाजार जैसी बीमारी से बचाव कर सकते हैं।
डॉक्टर, क्या ये संक्रमण वाली बीमारी है, एक व्यक्ति को है तो फिर दूसरे को भी हो जाएगी क्या?
एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को एक वेक्टर के माध्यम से होती है, इसे हम इसीलिए वेक्टर जनित रोग भी कहते हैं। यदि कोई व्यक्ति कालाजार से संक्रमित है, उसे इस बालू मक्खी जब काटती है तो उसके रक्त से उसमें जो परजीवी है लिस्मेनिया, वह उस मक्खी में प्रवेश कर जाता है और फिर वही मक्खी यदि किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटती है तो उसके द्वारा वह परजीवी उस व्यक्ति के शरीर, जो निरोग व्यक्ति है उसके शरीर में चला जाता है। ज़्यादातर देखा यह गया है, पाया यह गया है कि किसी व्यक्ति के संक्रमित होने के करीबन 10 दिनों से लेकर के 2 साल तक के अंदर भी ये बीमारी फैल सकती है। मतलब बीमारी के लक्षण आ सकते हैं, इसमें समय भी लगता है। किसी को संक्रमित हुआ, किसी मक्खी ने काटा किसी व्यक्ति को, तो हो सकता है कि उसे 10 दिनों में भी ये बीमारी परिलक्षित हो जाए, 2 साल तक भी लग सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, कितने दिन किसी को बुखार आया तो कितने दिन तक देखना चाहिए कि एक मतलब चार दिन के अंदर बुखार अगर ठीक हो जाता है तो कालाजार नहीं हो सकता है, या किस कितने दिन बुखार रहे तो तुरंत सतर्क हो जाना चाहिए?
रुक रुक कर बुखार और बहुत तेज बुखार यदि किसी व्यक्ति को आ रहा है और चार पाँच दिन से भी ज़्यादा हो जाते हैं तो सामान्य बुखार अन्य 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 जांचों, अन्य बीमारियों को भी दिमाग में रखते हुए हमें तत्काल उसकी जांच करा लेनी चाहिए।
जी।
सही जगह चिकित्सक में, चिकित्सालय में जाएं, सरकारी चिकित्सालय में जा कर के उसका आप पता लगाएं। हो सकता है वह कालाजार हो, यदि आप कालाजार से प्रभावित जनपदों में रह रहे हैं या हिस्से में रह रहे हैं, और भी अन्य भी कोई बीमारी हो सकती है। तो बुखार अगर तीन दिन से ज़्यादा भी आ रहा है, मैंने चार दिन कहा था, तीन दिन से भी ज़्यादा आ रहा है तो तत्काल आपको उसकी जांच करा लेनी चाहिए। और एक जनरल बात भी मैं अब यहाँ इस कार्यक्रम के माध्यम से कहना चाहूँगा, सभी लोग शायद आप जानते भी होंगे कि बुखार यदि आता है किसी व्यक्ति को तो तत्काल किसी भी तरह की कोई एंटीबायोटिक या इस तरह की सीधी कोई दवा नहीं खानी चाहिए, एस्प्रिन वगैरह इस तरह की चीज़ें नहीं खानी चाहिए, सिंपल पैरासीटामोल खाना चाहिए और पानी पीना चाहिए। और अगर दो दिन में ये तीन दिन में बुखार नहीं ठीक होता है तो इसकी जांच चिकित्सालय में जाकर अवश्य करानी चाहिए।
तो किसी भी तरह का बुखार हो, 2-3 दिन के अंदर अगर वो ठीक ना हो तो तुरंत उसकी जांच अवश्य कराएं। और मिशन हेल्थ में अब वक्त हो गया है चलते चलते का। चलते चलते में दर्शकों हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं और उस प्रश्न का सही उत्तर भेजने वाले दर्शकों में से किसी एक दर्शक के पत्र का चयन हम लकी ड्रॉ के द्वारा करेंगे और फिर उन्हें आमंत्रित करेंगे अपने यहाँ स्टूडियो में। तो नोट कर लीजिए हमारा आज का प्रश्न। हमारा प्रश्न है, क्या कुपोषित लोगों में कालाजार संक्रमण की संभावना अधिक होती है? और इस प्रश्न का उत्तर आप जिस पते पर लिखकर भेजेंगे वो पता भी नोट कर लीजिए। हमारा पता है प्रस्तुतकर्ता मिशन हेल्थ, कमरा नंबर 205, दूरदर्शन केंद्र 24 अशोक मार्ग, लखनऊ 226001। और हमारा ईमेल आईडी है mission health dot D D U P L K O at the rate Gmail dot com. Doctor साहब, आप आए और कालाजार से बचाव और उपचार के बारे में विस्तार से हमारे दर्शकों के प्रश्नों का भी उत्तर दिया और अपनी जानकारी भी हम पे हमें उपलब्ध कराई। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और धन्यवाद करना चाहेंगे हम आप सभी का कि आप अपना कीमती समय निकालकर हमारे कार्यक्रम में शामिल हुए और आपने अपने प्रश्न पूछे, और उन दर्शकों का भी जो हमें फ़ोन के द्वारा हमसे संपर्क किया, हमसे प्रश्न पूछे। नमस्कार।